नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News और मैं हूं आपके साथ साक्षी जैन। MP News के इस खास प्रोग्राम News Room में आप सभी का स्वागत है, जिसमें आज हम बात करेंगे प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों की। चलिए शुरुआत करते हैं। मध्य प्रदेश में अब बोर्ड परीक्षा में खराब परिणाम आने पर अब शिक्षा विभाग बड़ा एक्शन लेगा। जी हां, आपको बता दें कि खराब रिजल्ट पर शिक्षकों को अब नोटिस जारी किया जाएगा। बोर्ड परीक्षा में तीस फीसदी कम परिणाम वाले स्कूलों के उनचालीस शिक्षकों को अब नोटिस जारी कर दिया गया है। वहीं बता दें, चालीस फीसदी से कम परिणाम लाने वाले स्कूलों के प्राचार्यों और शिक्षकों की एक महत्वपूर्ण बैठक भी बुलाई गई है। बैठक में जिला शिक्षा अधिकारी समेत स्कूल के प्राचार्य भी मौजूद रहे। तीस हाई स्कूल शिक्षक और नौ हायर सेकेंडरी के शिक्षकों को नोटिस जो बता दें कि जारी हुआ है। वहीं रिजल्ट सुधारने के लिए शिक्षकों के आदान प्रदान करने पर भी चर्चा हुई है। वहीं खराब रिजल्ट पर अट्ठाईस स्कूलों के प्राचार्यों से भी अब जवाब भी मांगा गया है। नोटिस का संतोषजनक अगर जवाब नहीं मिला तो फिर शिक्षकों पर कार्रवाई भी हो सकती है। बढ़ते आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश में मानसून के दस्तक देते ही बारिश का सिलसिला अब शुरू हो गया है। मौसम विभाग के अनुसार gwalior, चंबल संभाग छोड़ प्रदेश के बत्तीस जिलों में मानसून जो है वो पहुंच चुका है। वहीं इसी बीच मौसम विभाग ने आज आधे से ज्यादा एमपी के जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट भी जारी किया हुआ है। बता दें, मौसम विभाग ने आज मध्य प्रदेश के तेरह जिलों में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है। इसके साथ ही इंदौर, उज्जैन समेत सोलह जिलों में गरज चमक का अनुमान भी मौसम विभाग ने जताया है। वहीं मौसम विभाग ने नीमच, मंदसौर, ratlam, jhabua, अलीराजपुर, धार, बुरहानपुर, नर्मदापुरम, खरगोन, barwani, अशोकनगर, गुना, श्योपुर कला में आकाशीय बिजली गिरने, चमकने के साथ तेज बारिश को लेकर अलर्ट भी जारी कर दिया है। आगे बढ़ते और बता दें कि मध्य प्रदेश का वन विभाग इस बार चार लाख पौधा लगाएगा। बता दें कि मानसून के साथ पौधारोपण का कार्यक्रम भी जो है वो अब शुरू हो गया है। बीते साल से इस साल एक लाख से ज्यादा पौधे लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बता दें, पौधारोपण कार्यक्रम में ग्रामीण महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा जोड़ने का भी इस बार निर्णय लिया गया है। पिछले तीन महीने से पौधारोपण की तैयारियां जो हैं वो भी जारी हैं। जबलपुर वन मंडल की बात की जाए तो कुंडम, पनागर, सिहोरा, बरगी और शाहपुरा रेंज में पौधारोपण का काम शुरू भी हो चुका है। जबलपुर शहर में जगह की कमी के चलते पौधारोपण कम ही हो पाएगा। जगह की उपलब्धता के चलते ग्रामीण इलाकों में ज्यादा जो है वहाँ पौधारोपण किया जाएगा।
आगे बता दें आपको कि कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा की मुश्किलें अब लगातार बढ़ती ही जा रही है। इनसे कई संत और ब्रज भूमि के महंत जो हैं वो नाराज हैं। कई संतों महंतों ने बरसाना मान मंदिर में सोमवार को एक महापंचायत भी बुलाई थी। महापंचायत में प्रदीप मिश्रा को सजा भी सुनाई गई है। महापंचायत में साधु संत गोस्वामियों और धार्मिक संगठनों ने एक सुर में कहा कि अगर तीन दिन के भीतर क्षमा नहीं मांगेंगे तो प्रदीप मिश्रा को ब्रज क्षेत्र में अब घुसने नहीं दिया जाएगा। बता दें, कथा स्थल से लेकर सोशल मीडिया तक पर पंडित प्रदीप मिश्रा का विरोध जो है वो देखने को भी मिल रहा है। आपको यह जानकारी दे दें कि कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा की ओर से राज, राधा रानी के बारे में दिए बयान पर साधु संत जो हैं वो उनसे बेहद नाराज हैं। बरसाना में ब्रज के मंदिरों के सेवायतों और साधु संतों की एक महापंचायत का आयोजन किया गया। श्रीधाम बरसाना के रसमंडप में हुई इस महापंचायत में बड़ी संख्या में लोगों ने जो थे वो भाग लिया। आगे बता दें आपको कि मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में आज एक बड़ा हादसा हो गया है। हलाली डैम के वाटरफॉल में डूबने से एक 19 साल के छात्र की मौत हो गई है। बता दें कि स्थानीय होमगार्ड की टीम और एसडीआरएफ ने सबको, शव को निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भी भेज दिया है। आपको बता दें कि विदिशा जिले के खामखेड़ा चौकी अंतर्गत पचमढ़ी वाटरफॉल में 19 वर्षीय संभव चौधरी ऑब्जेस अपने साथियों के साथ एक पिकनिक मनाने के लिए हलाली डैम के वाटरफॉल में गया हुआ था। नहाने के दौरान अचानक वह गहरे पानी में चला गया, जिसके बाद उसके दोस्त उसको ढूंढने लगे, लेकिन चीख पुकार मच गई। वहीं विदिशा की एसडीआरएफ होमगार्ड की टीम और एसडीआरएफ ने उसकी तलाशी जो है वो शुरू की। काफी देर बाद उसका शव जो है वो मिला, जिसके बाद उसे अस्पताल भी पहुंचवाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसको मृत घोषित भी कर दिया। मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भी भेज दिया गया है। यह थी आज की दिन भर की महत्वपूर्ण अपडेट्स। और भी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए MP News के साथ। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।